हजारों साल पहले पवित्र शास्त्र में भविश्य वक्ताओं ने लिखा कि परमेश्वर पापियों को बचाने और अपने साथ मेल मिलाप करने के लिए मसी को भेजेंगे। के सामर्थ्य से मर्यम जो एक कुमारी थी घर्भवती हुई और उन्होंने इश्यू को जन्म दिया। जैसा शास्त्र वचन में लिखा है। कि उन्हें अनंत राज्य में स्थान मिलेगा। येश्यू ने अपना जीवन बलिदान किया और सब मनुष्यों का दंड स्वयम सहा। उन्होंने मृत्यकों में सिजी उठने के द्वारा ये प्रकट किया। उनका जीवन बिलकुल ऐसा था जैसा भविश्य वक्ताओं ने मसी के विशह में लिखा था। इस बात का पक्का प्रमान कि परमेश्वर का वचन पूनत, पवित्र, सत्य और कभी ना बदलने वाला है। येश्यू ही परमेश्वर का वचन है, परमेश्यू के द्वारा अपने आपको लोगों पर प्रकट करते हैं। येशु हमें परिपून जीवन देने आएं। आदि में परमेश्वर ने आदम और हव्वा की रचना की थी, ताकि वे उनकी उपस्थिती में आनंद से रह सकें। लेकिन उन्होंने परमेश्वर पर अविश्वास किया और उनकी आग्या को नहीं माना। उस लज्जा जनकार्य ने उन्हें परमेश्वर से दूर कर दिया। पवित्र शास्त्र में लिखा है कि सभी मनुश्यों ने पाप किया है और पाप का परिणाम मृत्यु है। जो लोग पाप करते हैं, वो परमेश्वर के साथ संगती नहीं कर सकते। जिस प्रकार परमेश्वर ने एक मेंधा अबराहम के पुत्र की जगे मरने के लिए उपलब्द कराया, इसी प्रकार परमेश्वर ने येश्व को आदम के वन्शचों की जगे मरने के लिए भेजा। उन्होंने ये इसलिए किया कि जो कोई भी यीशु पर विश्वास करते हैं वो उनकी उपस्थिती में आ सकते हैं इसलिए जो यीशु के पीछे चलते हैं वे पाप के दंड से छुटकारा पाकर सदैव परमेश्वर के साथ रहेंगे जब यीशु मुर्दों में से जी उठे तो उन्होंने अपने चेलों से कहा हर राष्ट्र में मेरे नाम से लोगों में ये प्रचार किया जाएगा कि परमेश्वर उनके अपराद ख्षमा करते हैं जो अपने पापों को छोड़ कर उनकी और फिरेंगे यीशु ने ये भी कहा कि परमेश्वर पवित्रा आत्मा को भेजेंगे कि वे उनके चेलों के साथ रहें और उन्हें सामर्थ्य दें कि वे परमेश्वर के मार्ग पर चल सकें जब एक पापिन स्त्री ने अपने पापों से मन फिराया और यीशु के पीछे चलना शुरू किया तब यीशु ने उससे कहा तेरे पाप ख्षमा हुए तेरे विश्वास ने तुझे बचा लिया यीशु ने कहा जब लोग पून सच्चाई से परमेश्वर से प्रेम करते हैं तो उसका प्रमान है कि परमेश्वर ने उनके अपराद ख्षमा किये जो यीशु के शिश्वर बनने का निरने लेते हैं वे यीशु के साथ अपने संबंद की शुरुवात इन शब्दों के इस्तिमाल से कर सकते हैं पिता परमेश्वर आप धर्मी हैं मैं धन्यवाद करता हूँ कि आप मुझसे प्रेम करते हैं मुझे इस बात का पच्चतावा है कि मैंने आपकी आज्याओं को नहीं माना और आपके विरुद्ध पाप किया मैं धन्यवाद देता हूँ कि आपने यीशु को मेरी जगे क्रूस पर मरने के लिए भेजा और वो तीसरे दिन जी उठे मैं धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने मेरे पापों का दंड सहा मैं आपके मार्ग पर चलना चाहता हूँ और यीशु को अपने उधार करता और प्रभु के रूप में ग्रहन करना चाहता हूँ मैं धन्यवाद देता हूँ कि आपने मेरे पापों को क्षमा किया वो मुझे सामर्थ्य दे ताकि मैं अपने पूरे मन से आपसे प्रेम रख सकूँ, ताकि मैं ऐसा जीवन जीऊं जो आपको पसंद हो, और इस दुनिया में हर जगे लोग आपकी स्थुति करें, आमीन। येशु ने अपने शिश्यों के बारे में कहा, मेरी भेडे मेरा शब्द सुनती हैं, और मैं उन्हें जानता हूँ, और वो मेरे पीछे चलती हैं। येशु के शिश्य आपस में मिलते हैं, वो हर रोज उनसे बातें करते हैं, उनके वचन को पढ़ते हैं, वो हमेशा उनकी शिक्षाओं को मानते हैं, अनुसरन करते हैं, येशु उनके मार्क दर्शक हैं, और परमेश्वर का आत्मा, जो उनके हृदे में रहता है, उन्हें सामर्थ्य प्रदान करता है। हमेशा उसे याद रखें, जो येशु ने उनके स्वर्ग पर उठाये जाते समय कहा, परमेश्वर ने मुझे समस्त स्वर्ग और प्रित्वी का अधिकार दिया है। विश्वास रखें कि मैं हमेशा तुम्हारे साथ इस जगत के अंत तक हूँ।